इतने चिथड़े करेगा तेरा पूरा पाकिस्तान नहीं गिन पाएगा।
आप सबको पता है कि gadar 2 OMG2 और jailer सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है और आज की वीडियो में हम बात करेंगे इन तीनों फिल्मों ने पिछले तीन दिनों में कितने करोड़ की कलेक्शन की है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको तहे दिल से स्वागत है हमारी चैनल Movies Rush में। यहाँ पर हम मूवीज रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं जैसे कि box office collection, movie review, top ten movies और मूवीज से जुड़ी न्यूज़। अगर आपको ऐसी वीडियोस पसंद है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाना और वीडियो पसंद आई तो लाइक और कमेंट जरूर करना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Akshay Kumar की OMG2 के बारे में। इस फिल्म ने पहले दिन 10.26 करोड़ की कमाई की है। आप सबको पता है कि इस फिल्म के साथ gadar 2 भी रिलीज हुई है, तो इसके चलते इस फिल्म के पहले दिन का कलेक्शन जितनी उम्मीद किया गया था उतनी नहीं आई, लेकिन दूसरे दिन इस फिल्म के कलेक्शन में काफ़ी ग्रोथ देखने को मिला है। दूसरे दिन इस फिल्म ने 15.30 करोड़ की कमाई की है और तीसरे दिन यानी रविवार को इस फिल्म ने 17.55 करोड़ की कमाई की है। तीन दिनों में इस फिल्म ने कुल 43.11 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। स्ट्रॉन्ग वर्ड ऑफ माउथ की वजह से इस फिल्म का कलेक्शन में हमें काफ़ी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। हमारी अगली फिल्म है रजनीकांत सर की jailer. इस फिल्म में शिव राजकुमार, मोहनलाल और तमन्ना भाटिया भी शामिल हैं। इस फिल्म ने इंडिया के साथ साथ ओवरसीज़ में भी काफ़ी अच्छी कमाई कर रही है। तो अब हम बात करते हैं jailer फिल्म ने पिछले तीन दिनों में कितने करोड़ की कमाई की है। jailer फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन 48.35 करोड़ है, दूसरे दिन का कलेक्शन 25.75 करोड़ है और तीसरे दिन का कलेक्शन 35.3 करोड़ है। इन सबको जोड़कर तीन दिनों में jailer फिल्म ने इंडिया में करीब 108 करोड़ की कलेक्शन कर ली है और ओवरसीज़ में इस फिल्म ने 100 करोड़ से भी ज़्यादा का कलेक्शन कर लिया है। अब बात करते हैं सबसे ज़्यादा चर्चे में रहने वाली फिल्म gadar 2 के बारे में। Sunny Deol की फिल्म gadar 2 ने कलेक्शन के मामले में पिछले की काफ़ी रिकॉर्ड तोड़ रही है और नए रिकॉर्ड बना रही है। box office collection में gadar 2 ने अपनी कम्पिटिटिव फिल्मों को काफ़ी पीछे छोड़ दिया है। अब हम जानेंगे gadar 2 ने पिछले तीन दिनों में कितने करोड़ की कलेक्शन की है। पहले दिन का कलेक्शन है 40.10 करोड़, दूसरे दिन का कलेक्शन है 43.8 करोड़ और तीसरे दिन gadar 2 ने अपने पहले दो दिनों के कलेक्शन को पीछे छोड़कर 51.70 करोड़ का कलेक्शन की है। gadar 2 ने पहले वीकेंड में कुल 138.44 करोड़ का कलेक्शन कर चुकी है।